आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जियो का ब्लॉक हुआ सिम दोबारा से कैसे रीएक्टिवेट किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने कोई भी सिम को ब्लॉक किया हुआ हो, आपने खुद से ब्लॉक किया हो या आपने कस्टमर केयर में कॉल करके जियो का सिम आपने ब्लॉक कराया हो और उसको आप दोबारा से रीएक्टिवेट कराना चाहते हैं, दोबारा से एक्टिवेट करना चाहते हैं उस सिम को, उसकी सेवाएं आप चालू करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो इस प्रोसेस को करने के लिए आपके आप, आप जो भी नंबर आप चालू करना चाहते हैं या उसको रीएक्टिवेट करना चाहते हैं, उसमें जो अल्टरनेटिव नंबर रहता है, अल्टरनेटिव नंबर आपको कंफर्म होना चाहिए कि आपके पास होना चाहिए। इसके बाद क्या करना है, मैं आपको दो प्रोसेस बताऊंगा, एक माई जियो ऐप से बताऊंगा और एक आपको गूगल क्रोम से बताऊंगा। तो सिंपली गूगल क्रोम से करने के लिए आपको देखिए, आपको अपने मोबाइल में या किसी भी मोबाइल में आपको गूगल क्रोम में आपको इस तरह से जाना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है, देखिए इस तरह से Jio, Jio dot com, Jio dot com, ये देखिए इस तरह से। इसके बाद स्लैश लगा करके यहाँ पे आपको लिखना है कॉन्टैक्ट अस। देखिए इस तरीके से आपको कॉन्टैक्ट अस लिखना है आपको। जब आप इसको इस तरह से यहाँ पे आप लिख के और सर्च करेंगे, देखिए इसका लिंक भी हम वीडियो डिस्क्रिप्शन दे देंगे, आप डायरेक्टली वहाँ से भी इसको क्लिक करके इस पेज पे आप आ सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से आपके मोबाइल में ओपन होगा। यहाँ पे देखिए नीचे आपको सपोर्ट बटन मिलेगा, यहाँ पे सपोर्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको माई अकाउंट दिखेगा, आपको माई अकाउंट पे क्लिक करना है। तो जैसे यहाँ पे माई अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके का आपके मोबाइल में पेज खुलेगा। यहाँ पे नीचे देखिए आपको last your SIM login here का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के लिए आएगा। यहाँ पे वो मोबाइल नंबर डालना है जिसको आपको रीएक्टिवेट कराना चाहते हैं, जो मोबाइल नंबर आपने ब्लॉक किया हुआ हो उसको आपको डालना है। अब मैं आपको माई जियो ऐप से बता देता हूँ, यही प्रोसेस सेम माई जियो ऐप से भी आप कैसे कर सकते हैं। तो सिंपली आपको माई जियो ऐप इस तरह से ओपन करना है, कोई भी माई जियो ऐप किसी भी मोबाइल में आपको माई जियो ऐप ओपन करना है। इसके बाद ऊपर तीन लाइन पे जाना, देखिए यहाँ पे आपको तीन लाइन पे जाना है और तीन लाइन में जाने के बाद यहाँ पे आपको प्रोफाइल एंड सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको लॉस्ट सिम ब्लॉक अथवा रिप्लेस इट का मिलेगा, यहाँ पे आपको इस तरह से क्लिक करना है। तो यहाँ पे भी देखिए सेम वही पेज आ गया। अब आप, अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पे आपको वो नंबर डालना है। देखिए जिसे इस तरह से हम अपना वो नंबर डाल देते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने ये अपना नंबर डाल दिया है, इसको हमने ब्लॉक कराया हुआ है। तो यहाँ पे हम प्रोसीज बटन पे क्लिक करते हैं इस तरह से। यहाँ पे आपको सिलेक्ट कैटेगरी का आ रहा है तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे यहाँ पे आप डेट ऑफ बर्थ अपनी डाल सकते हैं, रजिस्टर्ड ईमेल आईडी डाल सकते हैं, ऑलरेडी नंबर डाल सकते हैं। तो चलिए हम आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल के हम आपको दिखाते हैं। अगर आप यहाँ पे अपना अल्टरनेटिव नंबर डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। तो हम यहाँ पे अपना अल्टरनेटिव नंबर डाल देंगे। अगर आपके पास डेट ऑफ बर्थ है, ईमेल आईडी है, लिंकेड नंबर है तो आप यहाँ पे कुछ भी डाल सकते हैं। तो हम अपना अल्टरनेटिव नंबर डाल देते हैं इस तरह से और नीचे यहाँ पे वो नंबर हम यहाँ पे टाइप कर देंगे। देखिए इस तरीके से अपना अल्टरनेटिव नंबर हमको कन्फर्म है कि हमारे सिम में अल्टरनेटिव नंबर हमारा यही डाला हुआ है।
इसके बाद सबमिट पे क्लिक करते हैं तो देखिए कुछ इस तरीके से ओपन होगा। अगर आपका अल्टरनेटिव नंबर गलत होगा तो ये पेज ओपन नहीं होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अल्टरनेट नंबर हम ये अपना सेलेक्ट कर लेते हैं। हमारे पास ये वाला नंबर अभी मौजूद है ओटीपी के लिए, तो हम यहाँ पे ये नंबर यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। इसके बाद जनरेट ओटीपी पे हम क्लिक करेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से हमारे नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी अभी हम यहाँ पे डालेंगे। तो ये देखिए हमारा ओटीपी यहाँ पे आ चुका है। ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे हम सबमिट बटन पे देखिए कुछ इस तरीके से क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में देखिए इस तरीके से आएगा। तो यहाँ पे देखिए suspend and resume का ऑप्शन मिल रहा है। I would like to resume this service SIM and device, मतलब ये नंबर हमारा पहले से सस्पेंड है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सस्पेंड है। और अगर हम इसको दोबारा फिर चालू करना चाहते हैं तो देखिए हमको यहाँ पे नीचे सबमिट बटन का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमको यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सबमिट बटन पे जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको लिख के आएगा are you sure you want to proceed, तो आपको यहाँ पे एस बटन पे क्लिक करना है। तो देखिए ये हमारा जो सिम था ये सिम हमारा अब एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पे आपको 15 मिनट का टाइम लगेगा। 15 मिनट के बाद आपके सिम में कुछ कंफर्मेशन मैसेज आएगा जिसमें आपको ये बताया जाएगा कि आपका जो सिम ब्लॉक था वो सिम चालू कर दिया गया है। तो दोस्तों हमने दो तरीके बताए हैं, इन दो तरीकों में से कोई भी, चाहे आप माई जियो ऐप में जा करके करें चाहे आप गूगल क्रोम से करें, प्रोसेस सेम एक ही है। तो आप अपने जो, जो भी सिम आपके पास है जिसको आपने ब्लॉक कराया हुआ था उसको आप दोबारा से रीएक्टिवेट आप कर सकते हैं।